हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋतुब्रत। तो फ्रेम में आज आप कार देख सकते हो। ये ना पर्सनली मैं अगर बताऊँ बजट के हिसाब से मुझे बहुत ही एक सही कार और ख़ास करके बहुत ही सही एक वेरिएंट लगता है। Obviously Grand i10 Nios का स्पोर्ट्स वेरिएंट रहने वाला है, तो डिटेल में बात करेंगे क्या On Road Price रहेगा, अंदर क्या मिलता है, क्या डिस्काउंट है, सारा चीज़ों के बारे में बात करेंगे। स्पेशल thanks मैं कहना चाहूँगा Meghna Hyundai Bongaigaon को ये वीडियो में शूट करने देने के लिए। बहुत ही सही डीलरशिप है। मैं ना कंटेक्ट डिटेल्स दे दूंगा, आप इन्हें कॉल करके एक नया Hyundai car या फिर टेस्ट ड्राइव आप ले सकते हैं। सही में बहुत सही डीलरशिप है। सबसे पहले आपको मैं जो इनका की है वो दिखा देता हूँ। दोनों आपको की मिल जाता है, एक नॉर्मल की और एक जो है आपको स्मार्ट फ्लिप की देखने में मिल जाता है। अगर मैं लुक की बात करूँ ना, बहुत ही सही, मतलब आपको पता है Hyundai जो है कॉस्मेटिकली ये सब चीज़ें बहुत सही देता है। तीन बटन के साथ आता है, तो अनलॉक कर लेते हैं कार को और आप एक फ्रंट का जो व्यू है वो देख सकते हो। भाई रेड कलर के अंदर बहुत सही लगता है, खास करके ना रेड तो बहुत सही है ही, आप देख रहे हो, और व्हाइट कलर के अंदर आप एक बार ट्राई करना। बाकी आप हेडलाइट यूनिट देख सकते हो, आपको जो नॉर्मल यहाँ पे हैलोजन हेडलैम्प देखने में मिल जाता है। बट अगर आप रिफ्लेक्टर को देखो ना, बहुत ही सही और बड़ा सा रिफ्लेक्टर मिलता है। ये चीज़ आपको रात में समझ में आएगा जब आप मतलब ऐसे लेके जाओगे, और लाइट का थ्रो इसका बहुत सही है। पर्टिकुलर वेरिएंट की बात कर रहा हूँ। बाकी डीआरएल भी आपको इस वेरिएंट में मिल जाएगा और काफ़ी ना एग्रेसिव सा और बोल्ड सा लुक आता है डीआरएल का, और प्रोजेक्टर फॉग लैम्प देखने में मिल जाता है। क्रोम एक रिंग मिलता है, तो देखने में काफ़ी सही प्रीमियम लगता है बेसिकली। और साथ ही साथ ग्रिल अगर आप देखते हो, पियानो ब्लैक फिनिश बहुत सही लगता है। इसी वजह से ना मैं आपको बोल रहा था कि आप ना व्हाइट कलर का अगर हो सके तो प्रेफर करना। बाकी नीचे आप देख सकते हो डुअल कलर बम्पर मिलता है और 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है। तो इस वजह से ना मोस्टली आप हर जगह पे इस कार को लेके जा सकते हो, ग्राउंड क्लियरेंस का कोई भी दिक्कत नहीं होता है। साइड प्रोफाइल यहाँ पे आपके सामने रहने वाला है। भाई साइड प्रोफाइल से भी कार बहुत सही लगता है, मतलब आप देख सकते हो एलॉय मिल जाता है, ओ आर वी एम अगर आप देखो तो इंडिकेटर मिल जाता है। मैं क्लोजली आपको शो करूंगा, बट ओवरव्यू से मतलब फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ना मैटर करता है, डेफिनेटली मैं चीज़ कहूँगा। और रेयर प्रोफाइल भी एक बार सबसे पहले मतलब एक बार ना फर्स्ट इंप्रेशन के लिए आपको शो कर देता होता हूँ कि आपको एक मतलब आइडिया हो जाए कितना खूबसूरत सा कार है। और जो कलर है ना काफ़ी बोल्ड है इस कलर, मतलब इस कार का, इस grand i10 Nios में जो भी कलर्स आता है। बाकी ओ आर वी एम आप देख सकते हो, ऑब्वियसली बॉडी कलर्ड है, इंडिकेटर देखने में मिल जाता है जो कि एलईडी यूनिट है। साथ ही साथ इनको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट, फोल्ड वो सारा चीज़ें कर सकते हो। तो हाँ, एक ना सही वाला चीज़, मतलब एक होता है ना वेरिएंट जिसमें आपको आ, कम पैसे में सारा चीज़ें मिल जाता है, तो वो वाला वेरिएंट ये रहने वाला है। मतलब और भी अगर आप इलेक्ट्रिकल एडजस्ट फोल्ड वो सारा चीज़ें यहीं पे कर सकते हो, एलॉय व्हील मिल जाए तो और क्या चाहिए होता है, तो वही सारा चीज़ यहाँ पे बेसिकली आ जाता है। और व्हील्स की बात करें तो ऑब्वियसली एलॉय व्हील देखने में मिल जाता है, और इसको आप gun metal finish, grey finish जो भी कह लो बहुत सही लगता है। अपोलो के टायर देखने में मिल जाता है। One sixty five seventy R fourteen tyres है, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बट हाँ, 165 के जगह अगर ये 175 होता तो मतलब और थोड़ा सा ना माचो लगता है, पीछे से जो टायर है वो थोड़ा सा और वीड्थ में मतलब मोटा ज़्यादा होता है ना उस वजह से। और फ्रंट में आपको जो है यहाँ पे डिस्क ब्रेक देखने में मिल जाता है, A B S C B D भी है तो आपको कोई भी ब्रेकिंग में इशू नहीं होगा। बॉडी कलर डोर हैंडल्स है आ, तो अच्छा लगता है ऑब्वियसली। तो ये सब चीज़ें काफ़ी मैटर करता है अगर आप मतलब एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट लेने जाओ तो। तो हाँ, पीछे से मैं आपको ऑब्वियसली एक बार व्यू दे चुका हूँ, बट हाँ क्लोजली अगर आप चेक करें ना तो काफ़ी ऐसे अच्छा लगता है। हाँ, रूफ अगर आप चेक करो तो थोड़ा सा आपको एक लाइनिंग देखने में मिल जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हो शार्क फिन एंटीना देखने में मिल जाता है। और हाँ, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स भी देखने में मिल जाता है। अब रूफ रेल्स के वजह से ही ना कार का ही मतलब पीछे से सामने से साइड से अगर आप देखो ना एक थोड़ा सा बल्कि सा लुक दे देता है। हाँ, यहाँ पे आपको स्पॉइलर एक देखने में नहीं मिलता है, but still high stop brake lamp देखने में मिल जाता है, तो कोई भी आपको एक बड़े मिसिंग देखने में नहीं मिलता है। और सी पिलर को अगर आप देखें तो काफ़ी अच्छे से इंटीग्रेटेड करा गया है और डिफॉगर आपको देखने में मिल जाता है। ऑब्वियसली स्पोर्ट्स मॉडल है, वही बोल रहा था ना आपको, सारा चीज़ें मोस्टली यहाँ पे देखने में मिल जाता है। तो वही है, कोई भी आपको कॉस्ट कटिंग बेसिकली देखने में नहीं मिलता है। ग्रैंड i10 का आपको जो है बैजिंग यहाँ पे देखने में मिल जाता है और यहाँ पे स्पोर्ट्स का भी जो वेरिएंट आप ले रहे हो उसका बैजिंग देखने में मिल जाता है। एंड लाइट यूनिट यहाँ पे आप देख सकते हो, सिंपल वाला यूनिट है और ऐसा ही लाइट यूनिट दूसरे कार में भी मिलता है। तो कमेंट में वो चीज़ आप बताना अगर आपको पता है तो। बाकी ये लाइट यूनिट वैसे तो अच्छा लग रहा है, बट एलईडी होता तो बेटर लगता है। नियोस का बैजिंग यहाँ पे मिल जाता है और ये जो आई का डिज़ाइन है ना, मतलब नियोस का जो डिज़ाइन दिया गया है वो काफ़ी मुझे कूल लगता है, इसलिए मतलब मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बाकी हाँ, काफ़ी सिंपल रखा गया है, बट अगर आप ऐसे देखो ना तो ये जो डिज़ाइन है ऐसा है, सबको मोस्टली अच्छा लग जाता है। बाकी यहाँ से आप वन टच ओपन कर सकते हो बूट को। एंड बम्पर अगर आप चेक करें तो डुअल कलर का बम्पर देखने में मिल जाता है एंड रियर पार्किंग सेंसर भी कैमरा के साथ देखने में मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस पीछे से देख सकते हो एंड कहीं ना कहीं बम्पर प्रोटेक्टर ब्लैक को आप वो कह सकते हो। तो यहाँ पे बोनट को एक बार खोल लेते हैं और चेक करते हैं कैसा क्या है। और यहाँ पे ना कैमरा माउंट है और इसका जो माउंटिंग का स्पेस है काफ़ी सही लगा मुझे, जो प्लेसिंग है बेसिकली। बाकी देख सकते हो आप बोनट बोनट बोल रहा हूँ मैं, बूट जो है पार्शियल ट्रे देखने में मिल जाता है। आ, देखते ही आपको समझ में आ ही गया होगा, एक स्क्वायर शेप के अंदर जो बूट है वो यहाँ पे देखने में मिल जाता है। पार्शियल ट्रे आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट से ही देखने में मिल जाता है, तो ये भी एक काफ़ी सही चीज़ हो जाता है। वही बोल रहा हूँ आपको कोई भी आफ्टर मार्केट चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पे बूट की बात करें, थोड़ा सा आपको लोडिंग लिफ्ट यहाँ पे देखने में मिल जाएगा, तो भारी सामान है तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, बट इसी वजह से आपको जो है 260 लीटर का बड़ा सा बूट देखने में मिल जाता है। स्टेपनी की बात करें, स्टील व्हील के अंदर डेफिनेटली देखने में मिलता है, लेकिन सेम साइज का ही यहाँ पे जो है आपको स्टील व्हील मिलता है। तो ये एक सही चीज़ है, मतलब अगर आप कभी भी चेंज करते हैं तो कोई टेंशन आपको नहीं रहता है। तो हाँ, ये एक सही चीज़ लगा मुझे, नहीं तो दूसरे कंपनी क्या करता है, एक साइज छोटा वाला स्टेपनी देखने में दे देता है। बट हाँ, अगर आप टॉप मॉडल लेते हो ना तो वहाँ पे भी आपको जो है स्टेपनी के अंदर आर फोर्टीन ही मिलेगा। ओके, इंटीरियर बहुत सही लगा मुझे फर्स्ट इंप्रेशन के अंदर, क्योंकि जो कलर कॉम्बिनेशन है मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जब भी ना बेज कलर आ जाता है तो बहुत सही लगता है। और यहाँ पे तो बेज कलर काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। यहाँ पे अगर आप देखें तो सही में यार बहुत सही लग रहा है। आप अगर एलिमिनेशन चेक करें, बाकी ये जो ड्राइवर साइड डोर, मतलब हर एक डोर के अंदर ये जो जेड शेप का एक आप देख रहे हो ना, बेज और ब्लैक कलर के अंदर कॉम्बिनेशन है, भाई बहुत सही लग रहा है। दूसरे किसी कार में मैंने ये चीज़ नोटिस नहीं करा है और बहुत सही प्लास्टिक यहाँ पे दिया गया है। वैसे तो ये हार्ड प्लास्टिक है, बट ऊपर ना एक रबरिश कोटिंग चढ़ाया हुआ है, मतलब आप कह सकते हो एक कोट है रबरिश कोटिंग, वो मुझे काफ़ी सही लग रहा है। ये मैं फील कर रहा हूँ इस वजह से बता रहा हूँ, मुझे नहीं पता इसमें रबरिश कोटिंग कोई करा जाता है नहीं है, बट हाँ काफ़ी अच्छा प्लास्टिक है। और डोर हैंडल्स अगर आप देखें तो काफ़ी सही से आपको जो है फिनिशिंग मेटल का दिया गया है और ड्राइवर साइड में सारा कंट्रोल्स मिल जाता है। ORVM को आप यहाँ से जो है फोल्ड एंड अनफोल्ड कर सकते हो बटन के साथ। ऑब्वियसली इलेक्ट्रिक एडजस्ट तो है ही, बटन बहुत सही है। पावर विंडो का स्विचेस अगर आप देखें, आर्मरेस्ट बहुत सही यहाँ पे फिनिश है। अच्छा एक चीज़ और कहूँगा, मोस्टली इस बजट के अंदर जो भी कार्स आता है ना, वहाँ पे थोड़ा बहुत आपको पैनल गैप्स देखने में मिलता है, बट भाई इसका फिनिशिंग की बात मैं क्या करूँ, आप सामने से देख सकते हो। और यहाँ पे आपको जो है डेड पेडल देखने में मिल जाता है, तो काफ़ी सही है लॉन्ग जर्नी के अंदर अगर आप जाते हैं तो। बाकी यहाँ पे एक बार की को इंसर्ट करते हैं और आपको मैं सही से एक बार शो करने के ट्राई करता हूँ। तो हाँ मैं यहाँ पे इन हो जाता हूँ, तो इन एंड आउट काफ़ी सही होने वाला है, ये चीज़ अभी मैं बता सकता हूँ, क्योंकि कार का हाइट और जो पोजीशन है सीट्स का वो काफ़ी सही है। लेकिन आपने ड्राइवर सीट का हाइट एडजस्ट नहीं कर सकते, बस आगे पीछे कर सकते हो। तो यहाँ पे आप जो एनिमेशन है वो देख सकते हो, काफ़ी सिंपल एनिमेशन दिया गया है। मोस्टली ये सेगमेंट ना ऐसा है सबको पसंद आना चाहिए, इसलिए। बाकी MID अगर आप चेक करें तो मतलब एनालॉग और डिजिटल दोनों का कॉम्बिनेशन है, बट हाँ जो स्पीड है वो आपको जो है डिजिटली आएगा तो अच्छा लगेगा। बाकी ऐसे आप ना चेंज कर सकते हो, अभी नहीं ये लॉक है कार इसलिए चेंज नहीं हो रहा है, बट आप जब जाओगे वो चीज़ आपको देखने में मिल जाएगा। स्टीयरिंग को आप एडजस्ट कर सकते हो, तो ये एक सही चीज़ है, मतलब मतलब एटलीस्ट स्टीयरिंग को तो आप आगे पीछे कर सकते हो। तो हाँ बाकी स्टीयरिंग का जो ग्रिप है वो काफ़ी सही है, यहाँ पे लेदर देखने में नहीं मिलता, बट रबरिश वाला जो मटेरियल है ना, टच करते ही एक सॉफ्ट वाला फील आता है, वो वाला यहाँ पे दिया गया है। बाकी आप तो ऑब्वियसली यहाँ पे स्टीयरिंग लगवा सकते हो एज ए शोरूम की तरफ से एक्सेसरी। बाकी लेफ्ट साइड में जो बटन्स है बहुत ही सही क्वालिटी का दिया गया है, मतलब जब भी आप प्रेस करते हो ना तो एक अच्छा सा आपको फीलिंग आएगा। आ, ये वाला जो मतलब इसको मैं क्या कहूँ, बार या फिर बटन जो भी कह लो, आ, बहुत सही क्वालिटी का दिया गया है, फिनिशिंग बहुत ही सही है। और जो स्टीयरिंग का ग्रिप है वो मुझे काफ़ी सही लगा, बट हाँ एक क्रूज कंट्रोल मिसिंग है, मतलब स्पोर्ट्स वेरिएंट है, वैसे तो मांगना थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लगता है, बट होता तो बेहतर रहता है। लेफ्ट में वाइपर कंट्रोल, राइट में आपको हेडलाइट कंट्रोल्स और फॉग लैम्प, वो भी सारा लाइट कंट्रोल देखने में मिल जाता है, सेम पोजिशनिंग है। Um, तो हाँ कुछ ऐसा यहाँ पे मिलता है। IRVM की बात करें तो मैनुअली आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, ऑब्वियसली सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ड्राइवर साइड में जो सन वाइजर है वहाँ पे आपको मिरर देखने में नहीं मिलता, बस एक टिकट होल्डर जो है देखने में मिल जाता है। लेफ्ट साइड में को पैसेंजर साइड में मिरर मिल जाता है, बट यहाँ पे एक लाइट अगर होता तो बेहतर होता। बाकी सेंटर में तो लाइट देखने में आपको ऑब्वियसली मिलता ही है।
डैशबोर्ड डिज़ाइन की बात करें तो बड़ा ही सही सा एक डिज़ाइन दिया गया है। आ, मुझे काफ़ी सही लगा जो डिज़ाइन है यहाँ पे। अगर आप देखें ना तो एक काफ़ी अच्छा सा टच आ रहा है, एक ना काइंड ऑफ थ्री डी वाला डिज़ाइन है। और डैशबोर्ड वाला क्वालिटी आपको मैं बता ही चुका हूँ, वैसे हार्ड प्लास्टिक है बट ऊपर एक रबरिश कोटिंग है, ऐसा फील हो रहा है, मतलब सॉफ्ट वाला फीलिंग। फिनिशिंग के अंदर तो भाई कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है। यहाँ पे भी म्यूजिक सिस्टम के अंदर भी जो बटन्स है, ये जो नॉब है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी यहाँ पे प्रोवाइड करा गया। मैं ना क्लोजली आपको शो वैसे कर रहा हूँ। बाकी हाँ यहाँ पे भी जो है पियानो ब्लैक फिनिश अच्छा लग रहा है। बाकी ना पियानो ब्लैक फिनिश अच्छा तो लगता है बट लॉन्ग टाइम में ना एक फिंगरप्रिंट आ जाता है, तो आपको थोड़ा सा क्लीन रखना पड़ेगा यहाँ पे। बट हाँ ब्लैक के साथ ये वाला थीम बहुत ही अच्छा जा रहा है, मतलब व्हाइट के साथ ब्लैक। बाकी म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो बहुत ही स्मूथ है, यहाँ पे आप देख सकते हो अपने सामने है। ये जो है एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले दोनों चीज़ों को सपोर्ट करता है और म्यूजिक सिस्टम भी काफ़ी सही। स्पीकर्स की बात करें तो आपको चार स्पीकर देखने में मिल जाता है। बट एक चीज़ कहूँगा, फ्रंट दो जो स्पीकर्स है ना उसका जो बेस है वो मुझे बहुत ही मतलब बेस्ट लगा। पीछे का जो स्पीकर्स है वो थोड़ा सा मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि शायद कॉस्ट कटिंग है, मतलब बहुत ही अच्छा है बट पीछे थोड़ा सा बेस कम मिलता है, ये चीज़ कह रहा हूँ। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ एसी मिलता है, एसी काफ़ी सही है। बाकी सही वही चीज़ कहूँगा, बटन्स बहुत ही अच्छा है। और अगर आप यूनिट देखो ना काफ़ी ईजी टू यूज़ है, मतलब चलाते चलाते भी आप इनको यूज़ कर सकते हो। बाकी क्लोज भी मैं बता रहा हूँ, एक काफ़ी अच्छा सा फीलिंग आ रहा है, मतलब इस बजट के हिसाब से मैं अगर आप ये कार लेते हो ना तो आपको एक ऐसा लगेगा कि एक ऑलराउंडर कार आप खरीद रहे हो, तो ये चीज़ एक है। बाकी यूएसबी और 12 वोल्ट पावर सॉकेट यहाँ पे नीचे आपको देखने में मिल जाता है। तो हाँ वो एक कॉमन सी चीज़ है। यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, वायरलेस चार्जिंग आपको देखने में नहीं मिलता है, एक होता ना तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाता। बाकी गियर नॉब आप देख सकते हो, फाइव प्लस रिवर्स गियर देखने में मिल जाता है। रियर पार्किंग कैमरा और सेंसर दोनों आपको देखने में मिलता है, तो वो एक बार यहाँ पे चेक करेंगे। गियर का जो थ्रो है वो भी काफ़ी छोटा है, तो काफ़ी कंफर्टेबल है सिटी ड्राइविंग के लिए बात करें तो। रिवर्स कैमरा आप देख सकते हो, क्वालिटी ठीक ठाक मैं कहूँगा, काफ़ी अच्छा है, बट स्टिल मैं इस बजट के हिसाब से इसको ठीक ठाक ही कहूँगा। कोई भी यहाँ पे लैग नहीं है, ये चीज़ बड़ा ही सही लगा मुझे। एंड यहाँ पे देख सकते हो दो कप होल्डर देखने में मिल जाते हैं, लेकिन आर्मरेस्ट देखने में नहीं मिलता है। मतलब यार आजकल ना आर्मरेस्ट मुझे लगता है बहुत ही कॉमन सा चीज़ है, तो होना चाहिए, बट आप शोरूम की तरफ से एज एक्सेसरी लगवा सकते हो। सीट्स की बात करें तो वैसे तो बड़ा कंफर्टेबल मुझे लग रहा है और काफ़ी चौड़ा है, बट ना जो फ्रंट सीट्स है एक्चुअली जो चारों हेडरेस्ट है वो फिक्स्ड है, तो एटलीस्ट फ्रंट सीट तो यार एडजस्टेबल होना चाहिए, बट स्पोर्ट्स मॉडल है तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा चारों यहाँ पे एडजस्टेबल वाला हेडरेस्ट। बट हाँ सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है, जो फैब्रिक है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिया गया है, साथ ही साथ जो कॉम्बिनेशन है वो भी काफ़ी अच्छा है। आप अगर सीट कवर नहीं भी लगवाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज़ कहूँगा। बट हाँ एक चीज़ कहूँगा, साइड ग्रिप काफ़ी अच्छा है।
लॉन्ग जर्नी में काफ़ी मज़ा आएगा। तो मतलब Hyundai से कोई देख रहा है तो मुझे यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं चाहूँगा यहाँ पे एक लॉन्ग ड्राइव में जाना और आपके साथ वो वीडियो शेयर करना, तो आप कमेंट में बताना, Hyundai को बताना, हो सके तो ट्राई करेंगे। बाकी हाँ, यहाँ पे अगर आप देखो डैशबोर्ड का डिज़ाइन बहुत ही अट्रैक्टिव है, मतलब ये ना अट्रैक्ट करता है, मतलब ये चीज़ बता रहा हूँ बेसिकली इस बजट रेंज में। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, बाकी ग्लो बॉक्स नीचे देखने में मिल जाता है, लेकिन ये जो स्मूथ ओपनिंग के साथ नहीं आता है। बट ग्लो बॉक्स काफ़ी बड़ा है, ये चीज़ डेफिनेटली मैं कहूँगा, और जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी सही है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। बट हाँ, कोई भी यहाँ पे पर्टिकुलर शेप्स देखने में नहीं मिलता है, एक वन ग्लो बॉक्स है। फ्रंट दोनों सीट मेरे हाइट के अकॉर्डिंग है, मेरा हाइट फाइव फीट एट इंचेस है, तो पीछे एक बार स्पेस चेक करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप जो डोर्स का क्वालिटी है वो देख सकते हो, काफ़ी स्मूथ आपको जो है यहाँ पे ऑपरेटिंग देखने में मिल जाता है। बाकी जो ओपनिंग है ना काफ़ी वाइड है, यहाँ पे 90 डिग्री तो नहीं है बट 80 डिग्री के आसपास तो होगा ही। बाकी पीछे का जो व्यू है वो यहाँ पे आप एक बार चेक कर सकते हो। एंड रियर डोर अगर आप देखें पैनल, अच्छा सीट्स की यहाँ पे बात करें ना, एक चीज़ मैंने फील करा है, जब वैसे तो फैब्रिक है बट यहाँ पे ना पीछे का जो ये वाला एरिया जो है ना यहाँ पे लेदर है। साइड से भी अगर आप देखो तो वहाँ पे आपको जो है लेदर देखने में मिल जाता है। तो ये वाला चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये सब चीज़ों के अंदर आपका ना हाथ लगते रहता है ना, इस वजह से यहाँ पे भी आपको जो है लेदर या फिर आ, मतलब लेदर टाइप का कुछ एक चीज़ें मिलता है। बाकी यहाँ पे तो आपको फैब्रिक ही मिलता है। अच्छा, फैब्रिक सीट ना मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है, आपको कौन सा लगता है कमेंट में बताना। बाकी ये वाला डिज़ाइन कंटिन्यू करा है, पीछे सेम ही चीज़ें आपको जो है देखने में मिल जाता है, बॉटल होल्डर यहाँ पे देखने में मिल जाता है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। इन एंड आउट मैं फिर से कहूँगा काफ़ी आसान है, कोई भी दिक्कत नहीं है। पीछे भी आपको जो है यहाँ पे जो लाइट है वो यहाँ पे देखने में मिल जाता है कैबिन का। बेसिकली फ्रंट में कोई भी कैबिन लैंप यहाँ पे देखने में नहीं मिलता है। अच्छा, मैं पहले आपको बताया था कि कैबिन लैंप सामने भी है तो नहीं है। अच्छा, सामने का व्यू आप देख सकते हो भाई, डैशबोर्ड का डिज़ाइन मुझे बहुत प्यारा लगा, फिर से मैं बता रहा हूँ। तो हाँ, काफ़ी एरी वाला कैबिन है। यहाँ पे स्पेस चेक करें तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा सा मुझे जो यहाँ पे लेग रूम मिल रहा है। और एक चीज़ कहूँगा, यहाँ पे नीचे ना अगर आप देखो फुट थोड़ा सा ना उठा हुआ है, तो उस वजह से पैर रखने में काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा है। आप देख रहे हो ना, तो लॉन्ग जर्नी में ये चीज़ आपको फील होगा, डेफिनेटली कंफर्टेबल फील होगा। तो ये चीज़ मैं बताऊँगा, जो चीज़ है वो है। बाकी नीचे आपको एसी वेंट देखने में मिल जाता है। अच्छा, पीछे पीछे जो ये एसी वेंट है ना, इनका जो फ्लो है काफ़ी फास्ट आपको जो है फैन देखने में मिल जाता है। तो बहुत ज़्यादा गर्मी है ना तो कैबिन को बहुत ही जल्दी ठंडा कर सकता है। बाकी नीचे एक ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट देखने में मिल जाता है। वही पीछे भी आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलता है, ठीक है, बट थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए था। बाकी भाई का हाइट फाइव फीट सिक्स इंचेस है, उस हिसाब से आप स्पेस चेक कर सकते हो। मेरा हाइट फाइव फीट एट इंचेस है, आप देख सकते हो मुझे ठीक ठाक यहाँ पे जो है हेडरूम मिल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। भाई के पास तो बहुत सारा लेग रूम है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आ, हाँ, यहाँ पे एक साइड में आपको सीट पॉकेट्स देखने में मिल जाता है पीछे। बाकी हाँ, एक चीज़ कहूँगा, यहाँ पे एक आर्मरेस्ट हो जाता ना पीछे, बहुत मज़ा आता। फ्रंट में और पीछे एक आर्मरेस्ट हो सकता था मेरे हिसाब से। कंपनी को ऐसी चीज़ें ना आजकल दे देना चाहिए, बट ठीक है।
बट पीछे हाँ तीन एडल्ट बैठ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। चार एडल्ट थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा, एक्चुअली थोड़ा सा दिक्कत होगा, बट हाँ एडजस्ट हो जाएगा। और काफ़ी कंफर्टेबल यहाँ पे लग रहा है, भाई को बहुत मज़ा आ रहा है, मुझे लग रहा है काफ़ी हंस रहा है। अच्छा, अब अगर यहाँ पे इंजन की बात करें तो यहाँ पे आपको Petrol और डीजल दोनों इंजन ऑप्शन मिलता है, मैनुअल प्लस AMT दोनों इंजन के साथ आपको जो है देखने में मिल जाता है। 1.2 लीटर Petrol इंजन देखने में मिलता है जो कि आपको 82 bhp and 114 Nm का टॉर्क निकलता है। आपको बताइए ये बहुत ही एक रिफाइन वाला इंजन है, मतलब Hyundai का बहुत ही एक अच्छा वाला इंजन है जो कि फोर सिलेंडर वाला है, काफी रिफाइन, आपको कोई भी वाइब्रेशन कोई भी नॉइज नहीं मिलता है। इवन आप अगर स्टार्ट करके सामने खड़े भी हो जाओ ना, नहीं फील आएगा। कंपनी जो है 21 kmpl का माइलेज क्लेम करते हैं इस इंजन के साथ, बट मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि कितना माइलेज मिलता है, आपको पता है ना, कमेंट में बताना। जो डीजल इंजन है उसके साथ बात करें 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर वाला डीजल इंजन देखने में मिल जाता है जो कि 74 bhp and 190 Nm का टॉर्क निकलता है। भाई ये इंजन बहुत सही रहेगा, मतलब इस कार के साथ सच में बताऊँ तो काफी पावरफुल रहने वाला है। मतलब अगर आपका जर्नी या फिर रन बहुत ज्यादा है ना तो भाई ले लो, बहुत मजा आएगा। Petrol डीजल दोनों अच्छा है, बहुत ही रिफाइन इंजन है। आपको पता है Hyundai का जो Petrol इंजन है वो तो रिफाइन है ही, सच डीजल इंजन में काफी रिफाइन होता है। कंपनी जो है डीजल इंजन के साथ 25 kmpl का माइलेज क्लेम करता है, बट मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि रियल लाइफ में कितना क्या आएगा, क्योंकि मैं फिर से वही बताऊंगा कि मैंने जो है ऐसे चला के नहीं रखा है, कभी मौका मिलेगा तो डेफिनेटली आपको बताऊंगा। बाकी सेफ्टी की बात करें तो दो एयरबैग ABS EBD देखने में मिल जाता है, काफी ना एक सही पैकेज हो जाता है अगर आप खास करके स्पोर्ट्स वेरिएंट की यहाँ पे बात करें तो फिर। बाकी thank you so much. On road price ना मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, तो आप एक बार चेक कर सकते हो। बाकी शोरूम में कॉल करके एग्जैक्ट प्राइस ले सकते हो। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्द वीडियो के साथ। Bye guys.